EPS संगठन ने आमरन अन्शन करते हुए जीती जंग आपको बता दें कि इस संगठन के अंतरगत समस्त लिमेटेड कमपनियां आती हैं और संगठन ने सभी लिमेटेड कमपनियों के हक के लिए लंबी लड़ाई लड़ते हुए आज सफलता प्राप्त की जिसमे सूती मिल भी शामिल है जहांसी सूती मिल भी लगभग 22 वर्षों से बंद पड़ी है और ततकालिन करमचारियों को कोई विशेश लाब भी नहीं मिलता जहांसी सूती मिल के करमचारियों की जिन्दगी बड़ी मुश्किलों भरी गुजरी है और कई तो इनसाफ की उम्मीद में इस दुनिया को अलविदा भी कह गए संगठन द्वारा 4 दिसंबर से 7 दिसंबर तक आमरन अंशन किया गया था जिसके बाद संगठन के अंशन को देखते हुए श्रम मंत्राले ने मांगे सुईकार कर ली है जिसमें 7500 प्लस डीडिये का सुझाओ वित्य मंत्राले के पास भीज दिया गया है यह सुझाओ 12 दिसंबर तक मंजूर होने की उम्मीद भी जताई जा रही है इस अंशन में जहांसी बियाचीयल के एस के अवस्थी बलवान सिंग यादव, मुकेश कुमार वर्मा, आरके शरमा, लक्षमी नारायन वा नंदी का विशेश योगदान रहा संतो जाकी रिपोर्ट बंदेल खंटोडे जासी